दोस्तों, आज हम बनाएंगे नया recipe आलू मसाला गुजिया। तो हमने दो उबले आलू ले लिए हैं और इसमें गरम मसाला, हल्दी, नमक स्वादानुसार, कटे हुए धनिया की पत्ती, अब सभी चीज़ों को डाल के हम इससे मैश कर लेंगे। और दोस्तों, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, स्वाद समोसे जैसा लगता है। तो देखिए सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया। अब इसका हम तड़का लगाएंगे। तो हम कढ़ाई में सरसों का तेल, मेथी और थोड़ा सा कटा हुआ हरा मिर्च, अब हम इसमें चॉप किया हुआ आलू और तड़का लगा देते हैं। तो देखिए इसे हम बराबर चलाते रहेंगे, नीचे पकड़ने ना पाए। तो अब ये हमारा रेडी हो गया गुजिया बनाने के लिए। तो गैस को अब हम करते हैं बंद। अब हम मैदा गूँथ लेते हैं। तो हमने एक बाउल के करीब में मैदा लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें रिफाइन ऑयल डालेंगे और सभी चीज़ों को डाल के हम इसको भी आटा लगा लेते हैं। तो देखिए एकदम समोसे वाला आटा बनेगा, इसका तैयार होगा। तो अब देखिए हम गूँथ चुके हैं, इसको अब हम करते हैं साइड। अब छोटे-छोटे इसके लोए बना लेते हैं और अब हम इसका गुजिए का शेप देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम पूड़ी इसका तैयार कर लिए हैं। अब इसी तरीके से हम सभी पूड़ियाँ बना के रेडी करेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा आलू लेंगे। अब देखिए हम गुजिए का शेप दे रहे हैं। इस तरीके से इसमें डाल के इसको बंद कर देंगे। और हमें डिजाइन करने के लिए एक कांटेदार स्पून
ज़रूरत पड़ेगी। तो हम देखिए इस तरीके से हम शेप दे रहे हैं स्पून की मदद से। अगर आप गुजिया की मशीन से बनाना चाहते हैं तो उससे भी बना सकते हैं। तो देखिए ये हमारा रेडी हो चुका है। अब इसी तरीके से हम सभी का डिजाइन कर लेंगे। और ये अब हम साइड में रखते हैं। गैस पे हम कढ़ाई को रख देते हैं तेल गर्म होने के लिए। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं। अभी हमारा तेल गर्म हो चुका है। इसमें हम थोड़ा सा कलर लाने के लिए हल्दी डाल दिए थे, तो इसलिए इसमें पीलापन आ रहा है।
अब ये हमारा गुजिया रेडी हो चुका है तलने के लिए। तो अब हम इसे सभी को डाल के तल लेंगे। तो देखिए अब हम इसको पलट देते हैं, एक एक करके पलटेंगे। और देखिए दोस्तों कितना अच्छा कलर आया हुआ है। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, समोसे का स्वाद गुजिए में पाइए। तो अब ये हमारा करारा गुजिया बनके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अब गैस को करते हैं बंद।
और अब हम इसको निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। हमारा रेडी हो चुका सर्व के लिए गुजिया बनके। तो दोस्तों, मेरे द्वारा बताई गई ये गुजिया की recipe आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो
तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलना। तो मिलते हैं अगली recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।